Association of mutual fund in India यानी कि AMFI ने म्यूचुअल फंड के विज्ञापनों में दिखाए जाने वाले अनुमानित रिटर्न की सीमा तय कर दी है। म्यूचुअल फंड पर लगी ये सीमा प्रत्येक Asset Class में मिले Long Term Return से जुड़ी होगी। AMFI ने अधिकतम रिटर्न की सीमा तेरह फीसद तय कर दी है, यानी कि अब म्यूचुअल फंड का आप कोई भी विज्ञापन देखें उसमें तेरह परसेंट से ज्यादा रिटर्न म्यूचुअल फंड में मिल सकता है, ये नहीं दिखाया जाएगा। इसके अलावा फिक्स्ड इनकम योजनाओं के लिए यह सीमा सात दशमलव दो फीसद है। हाइब्रिड फंडों में Illustration में अधिकतम रिटर्न साढ़े आठ फीसद से दस फीसद दर्शाया जा सकता है। क्या मतलब है सर इन गाइडलाइन का, ऐसा किया क्यों गया?
अगर आप म्यूचुअल फंड के निवेशक हैं, म्यूचुअल फंड खरीदते हैं, तो हमेशा आपको ये बात समझने में मुश्किल होती होगी कि कोई म्यूचुअल फंड अपने म्यूचुअल फंड पर रिटर्न का दावा कैसे करता है। और बहुत सारी स्कीमों के विज्ञापन आपके पास आते हैं अलग-अलग डिजिटल और प्रिंट माध्यमों से, और उसमें जब किसी म्यूचुअल फंड का, का विज्ञापन दिया जाता है या उसके बारे में लिखा जाता है तो उसका एक रिटर्न बताया जाता है कि वो इतना रिटर्न देता है। इसे लेकर काफ़ी गफलत थी, मिस सेलिंग हो रही थी। म्यूचुअल फंड निवेशकों को स्पष्ट नहीं होता था कि कंपनी किस आधार पर, एमसी किस आधार पर और कैसे ये रिटर्न का दावा कर रही है। तो अब इस जो AMFI की गाइडलाइंस हैं थोड़ी सी जटिल हैं, कॉम्प्लिकेटेड हैं, लेकिन मोटे तौर पर उसमें दो तीन बड़ी बातें स्पष्ट दिखाई देती हैं। पहली चीज़ तो एक अधिकतम तेरह परसेंट का रिटर्न दिया जा पाएगा, घोषित किया जा पाएगा, बताया जा पाएगा। रिटर्न उससे ज़्यादा हो सकता पर प्रचार के तौर पर कोई भी कंपनी इससे ज़्यादा का रिटर्न नहीं करेगी। ऐसा क्यों करेगी? इसके लिए AMFI ने एक पूरा फार्मूला तय किया है। AMFI ने कहा है कि जो एक जून 2013 से 30 मई 2023 के बीच सेंसेक्स और निफ्टी का 10 ईयर का रोलिंग रिटर्न होगा, उसे आधार बनाकर ये रिटर्न की दर म्यूचुअल फंड पर तय की जाएगी। तो नंबर एक है कि अगर आप म्यूचुअल फंड लेने जा रहे हैं और आपको दिख रहा है कि तेरह फीसदी से ज़्यादा का, का कोई रिटर्न कमिट कर रहा है तो ये AMFI के नियमों के विपरीत है, उचित नहीं है। इसके अलावा एक और स्पष्टता AMFI ने दी है कि जो अलग-अलग Asset Class के म्यूचुअल फंड हैं उन पर भी रिटर्न का तरीका स्पष्ट हो गया है। इससे निवेशकों को फैसला लेने में सुविधा और आसानी होगी और कोई भी म्यूचुअल फंड बढ़ा चढ़ा कर कि बहुत ज़्यादा रिटर्न मिलने वाला है इसका दावा नहीं कर पाएगा।